जनता तो यही कह रही है कि एक भाई जीत के भाग गया, एक भाई हार के भाग गया। 22 के बाद कभी धर्मेंद्र यादव azamgarh दिखे तो थे नहीं। हम लोग 19 में हारे थे तो भी यहीं azamgarh रह के काम कर रहे थे, और 22 में जब जीते तो उसके बाद भी यहाँ रह के काम किए। तो अभी तो हमको 1.5 साल ही मिला था, उसमें हम जितना कर सकते थे किए। अब जब 5 साल के लिए अवसर मिलेगा तो हम लोग और ज़्यादा काम करेंगे।
सर, 1.5 साल पहले ही लड़ाई हुई थी उनसे, अब फिर मैदान में है, तो ऐसे में क्या लग रहा है उस लड़ाई और इस लड़ाई में कितना फर्क रहने वाला है?
फ़र्क ये है कि इस बार हम लोग और बड़ी जीत हासिल करेंगे, क्योंकि जो लोग 22 में हम लोगों से नहीं जुड़ पाए थे वो भी अब जुड़ रहे हैं। और सब लोग ये बात करें कि जब नरेंद्र मोदी ही प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं तो azamgarh 1-1.5 साल सरकार के साथ रहा और इतना सारा काम हुआ azamgarh में, तो अब जो है नरेंद्र मोदी जी के साथ ही, भारतीय जनता पार्टी के साथ ही azamgarh खड़ा होगा।
सर, विपक्ष के लोग लगातार निशाना साधते रहते हैं यहाँ पर, वैसे में कह रहे हैं कि वादे दावे बहुत करते हैं लेकिन धरातल पर कुछ होता नहीं है।
तो ये तो हम अपना 1.5 साल का रिपोर्ट कार्ड देते हैं, ये लोग अपने 50 साल का रिपोर्ट कार्ड हमको दें कि azamgarh में 50 साल में लोग क्या किए और हम 1.5 साल में क्या किए हैं, हमसे ले लीजिए। और ये कोई छुपा थोड़े है, अगर रासेपुर तितरा का मार्ग बना है तो बना है, रौना पार बिलरियागंज मार्ग बना है तो बना है, एयरपोर्ट का उद्घाटन हो गया तो वहाँ से जहाज शुरू हो गई, विश्वविद्यालय बन के खड़ा हो गया है, संगीत महाविद्यालय बन गया है। वो सारा काम जो हम कहते हैं कि हम लोग कराए हैं वो धरातल पे आया है तब तो कह रहे हैं। और अगर पहले भी इनको मौका मिला था 19 में, तो ये क्या करके गए हैं 4.5 साल में, उसका रिपोर्ट दे दें। या 22 में जब धर्मेंद्र यादव हारे तो हारने के बाद कई दिन azamgarh आए हैं, वही आप उनसे पूछ लीजिए।
सर, भैया भाभी का इंतजार था, ऐसे में छोटे भाई आ गए हैं, तो क्या लगता है akhilesh जी क्यों azamgarh को फिर से नहीं चुने?
क्योंकि akhilesh yadav जी को ये बात बहुत अच्छे से पता है कि अगर बसपा का गठबंधन 19 में नहीं होता तो akhilesh yadav जी 19 में ही हार गए होते। तो उनको ये साफ पता है कि अब azamgarh आएंगे तो हार जाएंगे, तो इसलिए वो नहीं आए।
सर, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है गुड्डू जमाली की भी अहम भूमिका रही, ऐसे में अब वो भी सफाई हो गए हैं, तो क्या लगता है ये सफ़र मुश्किल होगा आपके लिए?
एक व्यक्तिगत किसी के जाने से कोई फर्क इसलिए नहीं पड़ता है कि अगर बसपा पूरा गई होती, बसपा के साथ हुआ होता गठबंधन, तो लगता कि हाँ भाई वो मजबूत हो गए। सिर्फ गुड्डू जमाली के जाने से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
पर हमारे डंपी आने वाले हैं तो उस पर आपको कितना असर पड़ेगा?
मुझे लगता है कि हर पार्टी अपना प्रत्याशी उतारती है और सब लोग जीतने के लिए लड़ते हैं और हम लोग भी जीतने के लिए ही लड़ रहे हैं और इसलिए लड़ रहे हैं कि हम जो है जीत करके और प्रधानमंत्री जी के साथ azamgarh को लेके चलें। और जो पूरा देश इतना तेजी से विकास कर रहा है तो हमारा azamgarh भी उसी तेजी से आगे बढ़े। आज देखिए प्रधानमंत्री जी के वजह से ही हमारा जो azamgarh का रेलवे स्टेशन है वो एकदम उसका सुंदरीकरण हो रहा है, बढ़िया बन रहा है। एयरपोर्ट जो है वो प्रधानमंत्री जी जब आए थे azamgarh तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और कहा कि ये तो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पास हुआ था ना, तो हमने कहा जी। तो उन्होंने कहा कि इसको बनवाओ जल्दी और यहाँ से जो बड़ी बड़ी उड़ानें हैं वो देश के हर हिस्से में होने लगे, तो वो भी करने के लिए हम लोग मैदान में हैं। तो हम लोगों को सरकार के साथ रह के काम करना है और ये बात azamgarh की जनता भी अच्छे से जान गई है कि अगर हमें azamgarh को चमकाना है तो सरकार के साथ ही रहना है और इसमें कोई if but नहीं है कि 400 सीट जीत कर नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं।